मुझे नहीं लगता कि तुम बिल्कुल भी अनाड़ी हो, लारिसा ने धीरे से कहा। मुझे दिखाओ, कहाँ दर्द हो रहा है। यहाँ, एनी ने कहा, अपने बाएँ हाथ को हटाते हुए अपनी कलाई के चारों ओर गहरे काले नीले निशान को उजागर किया। लारिसा को यह चोट देखकर थोड़ा असहज महसूस हुआ, यह जानते हुए कि यह चोट गिरने से नहीं हो सकती थी। वह साफ तौर पर एक बड़े आदमी के हाथ को इतनी जोर से दबाते हुए देख सकती थी कि यह निशान बन गया हो। उसे आश्चर्य नहीं होगा अगर इस भयानक रूप से बदरंग त्वचा के नीचे कुछ हड्डियां टूट गई हों। ठीक है, मैं तुम्हारे लिए एक ठंडी पट्टी लाने जा रही हूं और मुझे यकीन है कि डॉक्टर एक्सरे भी करवाना चाहेंगे, उसने अपने स्वर को शांत बनाए रखने की पूरी कोशिश की। क्या तुम्हें दर्द के लिए कुछ चाहिए? एनी ने कंधे उचका दिए, जैसे उसकी बात का कोई खास मतलब न हो। शायद दर्द की एक गोली मदद करेगी। लारिसा ने सिर हिलाया, सोचते हुए कि इस बेचारी महिला को दर्द की गोली से कहीं ज्यादा की जरूरत है। उसने अपनी बेबसी की भावना को झटक दिया। क्या तुम्हें और कहीं चोट लगी है? उसने पूछा। शायद तुम्हारा सिर या पसलियां लगी हों? नहीं, बस मेरी कलाई। ठीक है, मैं डॉक्टर एलन से मिलकर आती हूं, फिर तुरंत वापस आ जाऊंगी। ठीक है, एनी की नजरें फिर से इधर उधर भटक गईं, जिससे लारिसा का पेट दर्द से मरोड़ने लगा। वह दुर्व्यवहार के संकेत और लक्षणों को पहचानती थी। बहुत अच्छी तरह से। अतीत की काली यादें उसे घेरने की धमकी दे रही थीं और उसने उन्हें वापस धकेलने के लिए कड़ी मेहनत की। अपनी भावनाओं को नियंत्रण में रखने के लिए संघर्ष करते हुए उसने सप्लाई रैक से एक आइस पैक उठाया और फिर अपने टीम के मरीजों के प्रभारी चिकित्सक डॉक्टर गेब एलन को खोजने निकल पड़ी। वह फोन पर इनपेशेंट हॉस्पिटलिस्ट से बात कर रहे थे, एक मरीज के बारे में जिसे वह भर्ती कराना चाहते थे। वह पास में ही खड़ी रही, उनके कॉल खत्म करने का इंतजार करते हुए। उन्होंने फोन रख दिया और एक गर्म मुस्कान दी। हाय, लारिसा, क्या हाल है? उनकी मुस्कान बहुत ही आकर्षक थी और लारिसा महीनों से इस प्रभाव का सामना कर रही थी। अब तक उसे लगता था कि वह अपनी भावनाओं को अच्छी तरह छिपा रही है। मुझे तुम्हें रूम चार में मेरे मरीज को देखना है, उसने धीमी आवाज में कहा। मुझे पूरा यकीन है।